Welcome to Global Teachers Academy. मैं पूजा बोरा आपके साथ ugc net की एक यूनिट Electronics Science डिस्कस करने जा रही हूँ। Electronics Science एक ऐसी यूनिट है जिसका बेस आपको इलेवन ट्वेल्थ से ही शुरू हो जाता है। आपके कॉन्सेप्ट्स वहीं से क्लियर होने चाहिए। Conductor, semiconductor, bands, type of gates, बहुत बेसिक नॉलेज आपकी वहीं से क्लियर होनी चाहिए, तभी आप इस सब्जेक्ट में आगे जा पाते हैं। जब आप इस सब्जेक्ट के बेसिक्स को, जितने इसमें लॉज वगैरह हैं, क्लियर रखते हैं तो आपको इसको आगे पढ़ने में उतनी आसानी होती है। इस यूनिट को प्रिपेयर करने के लिए सबसे पहले तो अपने बेसिक्स को स्ट्रॉन्ग कीजिए, अदरवाइज आप हर एक पॉइंट पर रखेंगे। आपको हर पॉइंट पे अगर हम किसी लॉ का रेफरेंस ले रहे हैं, मैं कोई वैल्यू यूज कर रही हूँ, तो अब आपको एक नेट qualify, जब आप एक नेट के लिए बैठ रहे हैं तो हम क्या मान के चलेंगे जी आपका इलेवन ट्वेल्थ का बेसिक क्लियर होगा या ग्रेजुएशन का क्लियर होगा, तो आपको उस लॉ के बारे में कोई नहीं बताएगा, पर वहां आपको उनकी वैल्यूज वगैरह क्लियर होनी चाहिए। तो सबसे पहले तो अपने बेसिक्स को स्ट्रॉन्ग कीजिए, बेसिक के बाद फॉर्मूलाज वगैरह अच्छे से लर्न कीजिए, कॉन्सेप्ट्स। ये सब्जेक्ट ऐसा नहीं है जहां आप लर्निंग से काम चला सके, यहाँ कोई थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट नहीं है। अगर पेपर में क्वेश्चन है भी तो वो भी टेक्निकल रिलेटेड ही है। कुछ चीजें ऐसी भी है जो आपने बिल्कुल नहीं पढ़ी है, आपने ना ग्रेजुएशन में देखा होगा या पढ़ा है तो उस लेवल पर नहीं पढ़ा होगा जहां आपको ugc net के लिए करना है। जैसे आप लोगों ने यूनिट एक हमारी ऑर्गेनाइजेशन वाली है जिसमें हम लोग फ्लिप फ्लॉप्स वगैरह पढ़ते हैं, तो फ्लिप फ्लॉप वगैरह आप लोग पढ़कर आते हैं, पर type of flip flop, latch, ये वर्किंग कैसे करता है, आप लोगों को नंबर कन्वर्जन कई बार आ जाता है, तो ये टर्म्स आपके शायद क्लियर नहीं होते हैं, कईयों के क्लियर होते हैं। तो ये वाली चीज़ें आपको क्लियर रखनी है, आपको मैपिंग करनी आनी चाहिए, मैप क्या है, आपको जितना भी सैटेलाइट कम्युनिकेशन वगैरह है उसकी नॉलेज होनी चाहिए। दूसरी बात, आप जितने भी कॉन्सेप्ट क्लियर करते हैं, न्यूमेरिकल्स आपके सब्जेक्ट में काफ़ी बढ़े जाते हैं, तो न्यूमेरिकल्स के फॉर्मूलाज, उनमें कंडीशंस काफ़ी अराइज होती है। वो ज़रूरी नहीं है हर बार आपको न्यूमेरिक सॉल्व करके करने के लिए आए, बहुत बार ऐसे होता है कि आपको सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला यानी उसका कॉन्सेप्ट ही पूछ लिया जाता है, तो आपके वो जो पॉइंट्स हैं वो क्लियर होने चाहिए। 80 टू 90% पेपर कॉन्सेप्चुअल बेस्ड है, लर्निंग वर्क बहुत कम के बराबर है। अगर हम थोड़ी बहुत लैंग्वेज वगैरह की भी बात करते हैं, असेंबली लैंग्वेज वगैरह भी जैसे प्रोग्रामिंग में कई बार पूछ लेते हैं, तो उसमें भी क्वेश्चन को कन्वर्ट कर दिया जाता है कॉन्सेप्ट बेसिस पर। तो कॉन्सेप्ट क्लियर कीजिए, तब आपके लिए सब्जेक्ट इजी होगा बाकी तरीके से इसको क्लियर करना। Thank you.